यहां सबी धर्मों के लोग एक जुट होकर रहते हैं यहां आकर मुझे बहुत खुशी हुई और आप सब से कुछ बाते करने के लिए भी मुझे बहुत खुशी हो रही है देखिए चुनाव आगया है यहां पे मुझे बहुत सारे नौजवान दिख रहे हैं कितने नौजवान हैं जरा हाथ उठाएं आप तो नौजवान नहीं हैं चलिए ठीक है अब जरा मुझे बताईए कि आप में से पिछले पात सालों में किसको रोजगार मिला है सरकार से हाथ उठाके दिखाईए सबको मिला रोजगार नहीं मिला ना किसी को नहीं मिला सबसे बड़ी समस्या क्या है आपके प्रदेश में रोजगार महंगाई और किसानों की जो समस्याएं हैं यह यह ना तीन सबसे बड़ी समस्याएं हैं मैं आपको बताती हूँ कि यहां आके मुझे ताजब क्यों हुआ जैसे मैं हेलिकॉप्टर में थी मुझे बताया गया कि यह मुख्यमंत्री जी का क्षेत्र है उनकी विधानसभा है हेलिकॉप्टर उत्रा वहां से यहां तक आते हुए मैंने सोचा कि मुख्यमंत्री जी की विधानसभा है खुब विकास हुआ होगा इतना तो देखिए हर प्रदेश में हर मुख्य मंत्री कर लेता है अपनी विधान सभा की का विकास कर लेता है अच्छे अच्छे सडकी होती है चाहे किसी भी पार्टी का हो मुझे ताजब हुआ यहां की स्थिटी देखके यहां की सडक को देखके ये देखके कि आपके मुख्य मंत्री ने पिछले पाथ सालों में आपके लिए कुछ नहीं किया है ये बात मुझसे अच्छी तरह आप सब तो जानते ही होंगे देखिए आप उत्तर प्रदेश से लगे हुए है मैं जानती हूँ कि आपकी क्या-क्या समस्याएं है हर जगे किसानों की समस्याएं उनके संकट इतने बड़े हैं कि उनका सामना करना मुश्किल हो रहा है खाद का वितरन नहीं होता फसल का आपको दाम नहीं मिलता कितना मिल रहा है आपको गन्ने के लिए बताईए कितने रुपे कुइंटल मिलता है मैं जानती हूं कि सही दाम नहीं मिलता गेहू का नहीं मिलता धान का नहीं मिलता गन्ने के लिए नहीं मिलता यहां पे किसान सिर्फ संगर्श कर रहा है आपने देखा कि किसान के अंदोलन के साथ क्या हुआ एक साल के लिए पूरे साल के लिए किसान अंदोलन करते रहे रोजी रोटी नहीं कमा पाए आप ऐसे कानून ला रहे थे जिससे मेहनत करे किसान फाइदा हो बड़े-बड़े उद्योग पतियों का इसलिए अपनी समझदारी और अपनी विवेक से आपके प्रदेश के और उत्तर प्रदेश के पंजाब के हर्याना के किसानों ने अंदोलन किया कितने किसान शहीद हुए इस अंदोलन में आप बटाईए उस पूरे समयन में इस सरकार के एक भी मंत्री ने प्रधान मंत्री ने आपके आपसे पूछा आपके पास आए कि आपकी क्या समस्या है इसको कैसे सुलजाएं अब सरकार की नियत भी देख लीजिए एक साल के लिए किसान अंदोलन कर रहा है कोई पूछता नहीं है किसानों तक पहुंचता नहीं है पूछने की कैसा क्या है क्या समस्या है कैसे सुलजाएं चुनाव आने लगा चुनाव आने से एक महीने पहले किसान कानून रद कर दिये रद करने के बाद भी जब इनसे पूछा गया कि जो शहीद किसान है उनके लिए आप क्या करेंगे उन्होंने कहा शहीद किसान तो है ही नहीं सूची ही नहीं है हमारे पास हम क्या करें मददों की तो नियत समझ लीजिए आपके यहां भी आवारा पशू की बहुत बड़ी समस्या है उसे सुलजाने के लिए क्या किया कुछ नहीं बेरोजगारी की बात करते हैं बड़ी बड़ी संस्ताएं हैं एचियल जैसे रेलवेज जैसे जहां से बहुत रोजगार मिलते हैं सरक्यार क्या कर रही है इन्हें बेचने की युजना बना रही है किसको बेचेगी उन्हीं दो तीन उद्योगपतियों को जिनको पूरा कान किसान कानूनों से फाइदा होने जा रहा था उन्हीं को बेचने जा रही है देश के सारे बंदरगा किसको बेचे किसको देश के सारे हवाई अड़े किसको बेचे देश की सारी मीडिया किसके पास है देश का पूरा पेट्रोलियम टेकनोलोजी ये सब किसको दे रहे हैं तो इन दो लोगों के लिए इनी दो द्योग पतियों के लिए जो प्रधान मंत्री जी के मित्र हैं उनके लिए पूरे देश की नीतियां चल रही हैं देश का बजट आता है गरीबों के लिए कुछ नहीं किसानों के लिए कुछ नहीं मिडल क्लास के लिए कुछ नहीं, जो छोटे और माध्यम व्यापारी हैं, जो इस तरह की दुकाने चलाते हैं, जो रास्ते में इधर, जो छोटे छोटे मैनुफेक्टरिंग के यूनिट बनाते हैं, उनके लिए कुछ नहीं. वहीं है इस देश की रीर की हड़ी जो छोटे दुकानदार है छोटे व्यापारी है जो पिछले पाथ सालों में जिनका व्यापार बंद होने के कगार पर आ गया है जिनके वो बताया गया था कि नोट बंदी इसलिए की जा रही है कि देश का पूरा काला धन वापस आ जाए उनको ये नहीं बताया किसी ने कि नोट बंदी से उन पर कितना संकट आने वाला था उसके बार GST थोपी गई उन पर कुरोना आया कुरोना में लॉक डाउन हुए सबसे जादा नुकसान किसको हुआ सबसे जादा नुकसान उनी छोटे व्यापारियों को हुआ जो इस देश की रीर की हड़ी है मैं क्यों कह रही हूं कि आप इस देश की रीर की हड़ी है क्योंकि रोजगार पैदा करने वाले यही छोटे और मध्यम व्यापारी है कोई अडानी जी और अमबानी जी नहीं पैदा कर रहे हैं रोजगार आपके लिए रोजगार पैदा करने वाले छोटे और मध्यम जो व्यापारी हैं जो बिजनिस हैं जो मैनुफैक्सरिंग के यूनिट हैं ये है इस सरकार की नीती और नियत देखिए किस तरह से आपकी कमर तोड़ी है किसान की कमर तोड़ी छोटे व्यापारियों की कमर तोड़ी बेरोजगार नौजवानों को एक भी रोजगार नहीं दिया 28,000 रोजगार खाली पड़े हैं पद खाली पड़े हैं सरकार में उत्राखंड के सरकार में क्या उनको 28,000 बेरोजगार युवा नहीं मिले यहां आप हाथ उठा रहे हैं आप ही में 5,000 तो यहीं होंगे नौकरियां क्यों नहीं दी आज तक वो पद खाली क्यों है आज इतनी महंगाई क्यों है आपको गैस सिलिंडर कितने में मिल रहा है पहाणों में जाईएगा उसका दुगना लगता है ट्रांसपोर्ट लगने के बाद महंगाई इतनी ही है कि टेल नहीं खरीद पा रहे हैं खाने पीने का समान नहीं खरीद पा रहे है रोजी रोटी नहीं बन रही है और आपके सामने आकर क्या कहते हैं धर्म की बात करते हैं कैसा धर्म है ये कैसा धर्म है ये इनका सबसे बड़ा धर्म एक नेता का क्या होता है जनता की सेवा जनता की सुविधा जनता का विकास और आज तमाम भाजप्पा के नेता आपके मुख्य मंत्री से शुरू होकर देज के प्रधान मंत्री तक सिर्फ अपने विकास के बारे में सोच रहे हैं सिर्फ अपनी सुविधाओं के बारे में सिर्फ अपने बड़े बड़े उद्योग पती दोस्तों के बारे में आपके बारे में कोई नहीं सोच रहा अगर आपके बारे में कोई सोच रहा होता तो इतनी बड़ी तादाद में मेरे नौजवान भाईयों और बहन आप अपने हाथ नहीं उठाते जब मैं पूछती है आप से कि किसी को रोजगार मिला है कि नहीं मिला तो आपका हाथ नीचे नहीं जाता हूँ अगर इनोंने आपके लिए काम किया होता तो आज इस महंगाई की मार से आपकी कमर नहीं तूट रही होती अगर इनों ने आपके लिए काम किया होता तो आपके लिए शिक्षा की सुविधाय होती जब करोना हुआ तो आपके लिए सेहत की सुविधाय होती कहा थे ये लोग यहां से पलायन बहुत है पलायन क्यों होता है पलायन इसलिए होता है कि प्रदेश में रोजगार पैदा नहीं हो रहे है और आपके प्रदेश के पास तो सब कुछ है हिमाले है प्रकृति है परियतन के मौके है जो कोई नौजवान एक छोटा सा परियतन के लिए भी अपना बिजनस शुरू करना चाहे उसके को सुविधा मिलनी चाहिए सहायत मिलनी चाहिए सब कुछ है हुनर है आपके प्रदेश में लेकिन रोजगार नहीं है रोजगार नहीं है रोजगार के लिए आपके यहां से लोग पलायन करके बाहर जा रहे हैं पलायन करके बाहर जाते हैं इतनी मेहनत से वो काम करते हैं, दिन रात काम करके घर पैसा भेजते हैं इस सरकार ने क्या किया जब करोना आया, एक दिन में कह दिया लॉकडाउन हो गया, बसे बंद, ट्रेन बंद जाओ घर अपने तमान उत्राखंड के लोग, जो दिल्ली जैसे शहरों में मेहनत की कमाई करते हैं, दिन रात काम करते हैं उनको भगवान के भरो से छोड़ दिया कुछ दिनों पहले प्रदान मंत्री जी ने संसद में कहा कि कॉंग्रेस पार्टी ने इन लोगों की मदद की, कॉरोना पहला दिया पूरे देश में राजनीती करके तो हम क्या करते मैं पूछना चाहती हूँ आपके भाई बहन सड़क पे चल के आ रहे थे पैदल आ रहे थे कोई सुविधा नहीं थी कोई साधन नहीं थी क्या हम उनको ऐसे ही छोड़ देते ऐसे बच्चे थे जो साइकल पे अपने माबाप को बिठा के चला रहे थे 600 किलमीटर दिली से बिहार तक मुझे याद है मेसेज आते थे हम उतरा खंड के हैं दीदी कहीं न कहीं से हमें मदद कर दो खाने को नहीं है एक दिन का खाना बचता है हमें मदद कर दो मुझे याद है हमने कितनी जीपों का इंतसाम किया बसों का इंतसाम किया क्यूं किया हम राजनीती कर रहे थे क्या हम अपना धर्म निभा रहे थे हमारा देशवासी अकेला बड़े बड़े शेहरों से पैदल अपने गाउं तक आ रहा था हमारी सरकार ने उसको भगवान भरों से छोड़ा हमने उसकी मदद की राजनीती के लिए नहीं क्योंकि हमारा धर्म था तो सोच लीजिए जो ये सीधी सी बात नहीं समझ पाता वो आपका विकास क्या कराएगा एक सीधी सी बात है हम सब बैठे हैं मंच पे किसने बिठाया आपने बिठाया ना बोलो हमने जोर से बोलो हमने बिठाया ये बात कभी मत भूलिये बेनों और भाईयों आपके अधिकार रोज छीने जा रहे हैं मंदिरों पे आपके अधिकार छीने जा रहे हैं मेरी थारू बहने आपकी जमीन पे अधिकार चीने जा रहे हैं मेरे नौजवान भाई रोजगार का आपका अधिकार चीना जा रहा है आपको लूटा जा रहा है आपको गुमराह किया जा रहा है मैं एकी बात कहने आई हूँ आपको दिल्ली से आखें खोलो अपनी आखें खोलो और देखो कि पिछले पाथ सालों में आपके प्रदेश के साथ क्या किया गया है जाग रुक बनो ये जो शक्ती है न मैंने आपसे बुलवाया आपने बिठाया है इसको कभी मत भूलो याद दिलाओ इन लोगों को ये जो मुख्य मंत्री बैठे हुए आज कल आपको बिंदिया और चूडिया बात रहे हैं इनसे पूछो रोजगार क्यों नहीं बाते इनसे पूछो हमारी जमीन क्यों छीडी इनसे पूछो जब हमारे भाई बहन शेहरों से वापिस आ रहे थे तो तुम कहा थे आज क्यों आए हो हमारे पास जब हम संकत में थे जब हमारे किसान भाई अंदोलन कर रहे थे तो तुम कहा थे और आप सब इस बात आप सब इन सवालों का जवाब जानते हैं अपने दिलों में जाको पाँच सालों में क्या आप आगे बढ़े हैं आपका जीवन बहतर बना है बताओ बहतर बना है आपके इस मुख्य मंत्री ने आपका विकास किया है तो हराओ इनको खापरी जी इनको पहचानो कौन है ये कौन है ये ये वो शक्स है जिन्हों ने जो भी इनको शगुन मिला था अपनी शादी के लिए इन्हों ने उसको आपकी भलाई के लिए इस्तमाल किया पहचानो इनको सुबे से शाम आपके लिए काम करेंगे और इनका चेहरा आपको दिन रात दिखेगा इनको आप जब बनाएंगे अपना विधायक तो पाँच सालों के लिए हर रोज इनका चेहरा आपको यहाँ अपनी विधान समा में मिलेगा